नगर निगम धर्मशाला के अधीन सराह का गौ सदन एक बार फिर से विवादों में आ गया है। गौ सदन में सेवा करने आने वाले लोगों का आरोप है कि निगम के सुपरवाइजर द्वारा लोगों को गौ सदन में सेवा करने से रोका जा रहा है और उनके साथ बदसलूकी भी की जाती है। गौ सदन में सेवा करने के लिए आने वाले सेवकों और ग्रामीणों का कहना है कि वो पहले भी यहाँ पर पशुओं को चारा देने आते थे, परंतु जब से लॉकडाउन शुरू हुआ है तब से उन्होंने यहाँ पर समय बिताना शुरू कर दिया है। तब से कई तरह की खामियाँ उनके सामने आ रही हैं। उन्होंने कहा कि सेवकों द्वारा गौ सदन में पशुओं के लिए रखा गया गुड़ और चोकर भी गौ सदन से गायब हो रही है। साथ ही निगम द्वारा पशुओं को जो चारा खिलाया जाता है वो भी खराब गुणवत्ता का होता है, जिससे पशुओं द्वारा नहीं खाया जा रहा है और इसकी वजह से बेजुबान पशु कुपोषण का शिकार भी हो रहे हैं। लोगों का आरोप है कि गौ सदन में आने वाले पशु ठीक से देखरेख न होने के चलते एक महीने से ज्यादा जीवित नहीं रह पाते हैं।
नमस्कार जी, मेरा नाम नेहा वर्मा है। मैं जब से लॉकडाउन लगा है यहाँ पे डेली अपने लड़कों के साथ और हमारे थोड़े से सेवा आ, क, अपने से, सेवा करने के लिए यहाँ पे हमारे साथ थोड़े से लोग आते हैं तो उनके साथ मैं डेली आती हूँ जब से लॉकडाउन लगा है। तो उससे पहले भी हम आते थे पर हम सुबह सुबह आके इनको खाना दे के चले जाते थे। पर जब से हमने यहाँ पे टाइम भी स्पेंड करना शुरू करा है तो हमने देखा कि यहाँ पे एक सुपरवाइज़र हैं, वो यहाँ पे किसी को भी एंटर नहीं करने देते। जब भी कोई यहाँ पे आता है उनको बोलते हैं कि बाहर निकालो, उनके साथ बदतमीजी की जाती है, हमारे साथ बदतमीजी की जाती है। हमने, हमारे कुछ सेवकों ने यहाँ पे चोकर फ़ीड गुड़ वगैरह रखा है, वो यहाँ से गायब हो रहा है। ये पीछे शेड बनी है, इन्होंने उस शेड में पूरी में तूड़ी डाल के रखी हुई, जो कि सड़ी हुई तूड़ी डाल के रखी हुई है इन्होंने, जो ये खाते नहीं है पशु। तो हम जब इनको ये बोलते हैं कि यहाँ पे आप ये तूड़ी मत रखो, ये इनका शेड है, तो ये बारिश में आप कभी भी शाम को आना, ये बेचारे बारिश में भी यहाँ पे बाहर भीगते रहते हैं। तो इनके साथ यहाँ बहुत दुर्गति हो रही है। जो भी गाय यहाँ से बाहर से आती है एक महीने से ज़्यादा नहीं टिकती वो। अभी आपने देखा होगा कि राइट नाउ यहाँ पे एक गाय मरी है जिसको ये लोग लेके गए हैं। और यहाँ पे इन्होंने जो मौके पे पाँच कर्मचारी लगा के रखे हैं जिनकी अटेंडेंस यहाँ लगती है, और अभी आप भी आए हैं तो यहाँ पे सिर्फ आपको अंदर दो कर्मचारी दिखेंगे अंदर बैठे हुए। तो ये जितने भी सेवादार लगे हैं ये सारे हमारे साथ आते हैं, हम कर रहे हैं यहाँ पे आके काम जो भी कर रहे हैं। इनके जो कर्मचारी हैं, इनकी एक एक कर्मचारी की सैलरी चालीस चालीस हज़ार रुपया है, तो डेढ़ लाख रुपया मुझे लगता है ये गौर खर्च कर रहे हैं इस गौशाला के लिए। तो इससे बेटर तो पाँच पाँच छः छः हज़ार रुपये के लोकल लड़के यहाँ पे रख दो काम करने के लिए, वो ज़्यादा बेटर काम करेंगे। और आप इनके पीछे की रेशो देख लो, डेली की पंद्रह पंद्रह गायें यहाँ मरी हैं महीने की, पंद्रह पंद्रह। और अब की रेशो देख लो कितनी कम गायें मर रही हैं यहाँ। और इनकी इतनी बैड कंडीशन हो गई थी, इनको एक चार्ट लगा के दिया कि इस तरीके से यहाँ पे फीड डालनी है। फीड डालेंगे क्या ये लोग? तो बोलते हैं जी सुपरवाइजर साहब दे के कुछ नहीं जाते, हम क्या डालें। इनके रजिस्टर मैंने देखे सात आठ दिन पहले रजिस्टर में कुछ मेंटेन नहीं था, अब धड़ाधड़ भरे पड़े इनके रजिस्टर कि हमने मौके पे ये पहुंचाया, ये पहुंचाया, दवाइयाँ पहुंचाई हैं। हमें तो यहाँ कुछ नहीं दिखा यहाँ पे क्या पहुंचाया है। कैमरे लगे हैं सामने, वो देखिए कैमरे लगे हैं, कैमरे आज तक नहीं चले इनके। कैमरे चले तो तो इनको पता चले यहाँ पे हो क्या रहा है।
लोगों का कहना है कि गौ सदन में लाखों रुपए की लागत से सीसीटीवी कैमरे लगाए गए हैं, परंतु जब से लगाए गए हैं तब से वे खराब चल रहे हैं, जिससे गौ सदन में क्या कुछ चल रहा है उसकी जानकारी अधिकारियों को नहीं मिल पा रही है।
मैं तो यहाँ से जब से ये गौशाला खुली है तब से आ रहा हूँ <clears throat> क्योंकि जब हम हमारा तो रास्ता ही है आने जाने का जब हमने देखा कि रोज़ की पाँच सात गायें मर रही थी उस दौरान हमने फिर यहाँ आना शुरू किया। धीरे धीरे सेवा भाव जग गया तो हम यहाँ डेली आते हैं और हरा चारा फीड वगैरह इनको लेके आते हैं। मैंने और भी बहुत सारे लोगों को इस काम के लिए जोड़ा जो यहाँ एक सुपरवाइज़र है सुंदर शुक्ला, उनकी बदतमीजी की वजह से लोग पीछे चले गए, जो कि यहाँ फीड और हरा चारा के काम में सहयोग करते थे। यहाँ से सबसे बड़ी समस्या ये कि यहाँ पे खाली तूड़ी दी जाती है, कोई ग्रीनरी नहीं। सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम है ग्रीनरी बिल्कुल नहीं दी जाती और ना तो यहाँ पे फीड है और जो तूड़ी है करीब करीब मैं देख रहा हूँ चार पांच ट्रक तो इतने घटिया आए हैं जो पंजाब के जमींदार लोग जो होते हैं, किसान लोग, उसको फेंक देते हैं या जला देते हैं या फिर पैसे दे के उठवाते हैं, तो बस वो तूड़ी है। ये आपको मिल जाएगा यहाँ भी देखने को आप बीच में, हालांकि ये मिक्स कर दी है, लेकिन उसके बाद हमने ये बात उठाई तो दो जीपें फ्रेश तूड़ी की दे के गए हैं। जी आते हैं, मगर प्रॉब्लम तो ये है कि अगर ये उनको इंटीमेशन दें जी फलाना का कोई प्रॉब्लम आ गई है गाय को, तब तो वो आएंगे। हम बुलाते तो ज़रूर आते हैं, ऐसा नहीं कि रूटीन में आएंगे, क्योंकि उस जो जिस बंदे की यहाँ पे ड्यूटी लगाई गई उसको एक हमारे गांव में ड्यूटी उसी की है, तो बहुत बड़ा गांव है, जो गांव में आपको मालूम ही है कि पशु ज़्यादा पाले जाते हैं, उसको तो वहीं से फ्री होना दिक्कत, उसमें दिक्कत है, लेकिन फिर भी वो आते हैं यहाँ पे और वो सेवा भाव से काम करते हैं, बिल्कुल अच्छे से काम करते हैं। मेरी सरकार से मांग ये है कि इनको अगर रखना हो तो अच्छे से रखें या तो फिर आज़ाद कर दें, ताकि ये खुले में, आप देखिए बाहर जो खुले में रहते हैं बहुत अच्छे हैं, जो यहाँ पे आ जाते हैं महीने के बाद आपको पहचान में नहीं आएंगे। आप अभी जो इनकी देख रहे हैं इम्प्रूवमेंट, लॉकडाउन की कारण लोग ज़्यादा इसमें इन्वॉल्व रहे सेवा भाव में, और अगर इससे एक महीना पहले देखते तो बहुत ज़्यादा वीक थे। अभी थोड़ा सुधार तो है लेकिन उस लेवल पे नहीं है। मेरा सरकार से यही अनुरोध है कि इनको ग्रीनरी दी जाए, इनको फीड दी जाए और तूड़ी जो मिल रही है घटिया उसको बिल्कुल ना दिया जाए, क्योंकि उनके पेट में इन्फेक्शन होता है। और <clears throat> दूसरा पानी की यहाँ पर कोई स्थायी बंदोबस्त नहीं है। पानी जो गोपाल गोवंश सेवा समिति के लोग हैं उन्होंने नेचुरल सोर्सेज से उठा के यहाँ पहुँचाया है, तो उसके पानी का बंदोबस्त होना चाहिए।
इस मसले को लेकर नगर निगम धर्मशाला के मेयर देवेंद्र जग्गी ने कहा कि पहले भी इस तरह की शिकायतें उन्हें प्राप्त हो रही थी, जिस पर उन्होंने स्वयं गौ सदन का मुआयना कर व्यवस्थाओं की जानकारी ली। मेयर का मानना है कि दो सदन में पशुओं का सही चारा नहीं मिल पा रहा है। उन्होंने कहा कि चारा सप्लाई करने वाले का टेंडर भी रद्द कर दिया गया है और नए सिरे से टेंडर के आदेश दिए गए हैं। उन्होंने कहा कि जहाँ पर तक कुपोषण की बात है तो गौ सदन में बैठे वेटनरी डॉक्टर की नियुक्ति की जा रही है और निरंतर गौ सदन में पशुओं का निरीक्षण किया जाता है और यदि किसी गाय को खाना नहीं मिल पा रहा है या फिर वो कुपोषण का शिकार हो रही है तो इसकी डिटेल रजिस्टर में एंटर की जाती है और यदि लोगों की शिकायतें आ रही हैं तो उस पर उचित कार्रवाई की जाएगी।
देखिए, एक बार पहले भी ऐसी कंप्लेंट आई थी तो मैं खुद जाके मैंने वहाँ देखा था, तो तूड़ी में वहाँ मुझे लगा था कि वो अच्छी तूड़ी नहीं है। उसके बाद हमने प्रपोज़ कर दिया है कि उसका जो टेंडर है उसको ख़त्म करके नया टेंडर लगा के नए लोगों को उसको अवार्ड किया जाएगा। और जो कुपोषण की बात है उसके लिए मैं ये कहना चाहूँगा कि वेटनरी डॉक्टर की हमने एक ड्यूटी लगाई हुई है। वो डॉक्टर जो है वो हफ्ते में एक दिन जाता है, लेकिन फार्मेसिस्ट जो है वो ऑलमोस्ट डेली वहाँ जाता है और उसके रजिस्टर में एंट्री होती है। और अगर किसी गाय को खाना नहीं मिल रहा है या या कोई बीमार है तो उसकी डेली एंट्री की जाती है। तो मैंने पिछले कल भी मैंने कमिश्नर से बात करके डॉक्टर को पूछा था तो उन्होंने बोला था कि सिर्फ आ, क्योंकि ये जो गौ सदन है यहाँ पे गाय वही आती हैं जो जो बाहर बीमार हो या सड़कों पे जिन लोगों ने सड़कों पे छोड़ दिया होता है, जो पहले से ही बीमार होती हैं, उन गाँव को वहाँ पे छोड़ा जाता है और वो उनकी जो ट्रीटमेंट है वो जो भी नॉर्म्स है उसके हिसाब से की जाती है। लेकिन उसके अलावा भी अगर कोई अनियमितताएँ ऐसी वहाँ से आ रही है तो उसकी हम लोग कार्रवाई करेंगे उसके ऊपर और जल्दी इस पर एक अच्छा सा डिसीज़न लिया जाएगा जिसमें कुछ लोगों को इन्वॉल्व करके गौ सदन के साथ उनके साथ जॉइंटली काम किया जाएगा। तो अगर कोई ऐसी अनियमितता आती है तो उसके विरुद्ध भी कार्रवाई की जाएगी और भविष्य को ठीक करने के लिए गौ सदन के लिए उस पर भी हम लोग कार्रवाई कर रहे हैं। आरोप तो किसी के ऊपर लग सकते हैं, लेकिन उसकी इंक्वायरी करके ही पता चलेगा। इसके लिए हमने डॉक्टर की रिपोर्ट ली है कि वहाँ पे क्या प्रॉब्लम थी, कितना चारा आ रहा है, कितना नहीं आ रहा है, उसके ऊपर हम लोग इंक्वायरी कर रहे हैं उसको। लेकिन मैं वही बात कर रहा हूँ कि भविष्य में इसको कैसे ठीक रखा जाए उसके लिए हम दो तीन लाइन पे काम कर रहे हैं और उन्हीं लोगों की मदद से ये काम करेंगे जो वहाँ पे समाज सेवी है।